पेंसिल पैकिंग का काम दिलवाने का झांसा देकर छियानवे हजार तीन सौ उनचालीस रुपए की ऑनलाइन ठगी, जिला अस्पताल की प्रयोगशाला सहायक हुई ठगी का शिकार। साइबर ठग अपने शिकार को फंसाने के लिए नए नए तरीके ईजाद कर रहे हैं। Churu के राजकीय भर्ती अस्पताल में प्रयोगशाला सहायक के पद पर कार्य कर रही युवती को साइबर ठगों ने अपने जाल में फंसाया और छियानवे हजार तीन सौ उनचालीस रुपए की ठगी की वारदात को अंजाम दिया। गांव मोलीसर बड़ा निवासी प्रयोगशाला सहायक सोनू प्रजापत ने कोतवाली थाने में नामजद आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। कोतवाली पुलिस ने आईपीसी की धारा 420 और 406 में मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। कोतवाली सीआई सतीश कुमार यादव ने सोमवार को बताया कि गांव मोलीसर बड़ा की सोनू प्रजापत, जो कि राजकीय भर्ती अस्पताल में प्रयोगशाला सहायक के पद पर कार्य करती है, ने परिवाद में बताया कि कुछ समय पहले उसकी पहचान खुद को दौसा निवासी दीप्ति बताने वाली युवती से हुई, जिसने फेसबुक पर एक विज्ञापन पेंसिल पैकिंग कार्य का दिखाया। उसने कहा कि यदि वह यह पार्ट टाइम जॉब करेगी तो महीने के तीस हजार रुपये कमा सकती है। जब सोनू प्रजापत ने दीप्ति द्वारा बताए गए मोबाइल नंबरों पर कॉल किया तो कॉल एक लड़के ने उठाया, जिसने अपना नाम पप्पू सिंह निवासी सांगानेर जयपुर का होना बताया। उसने कहा कि वह पेंसिल कंपनी का मार्केटिंग मैनेजर है। उसने भी उसे तीस हजार रुपये महीने की कमाई का झांसा देकर सबसे पहले ज्वाइनिंग के नाम पर छह सौ पचास रुपये मांगे, जो सोनू प्रजापत ने गूगल पे से उसे भेज दिए। इसके बाद उसने आईडी के नाम पर पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये मांगे। इस तरह आरोपी ने उसे झांसा देकर दो दिनों में छियानवे हजार तीन सौ उनचालीस रुपये अपने खाते में ऑनलाइन ट्रांसफर करवा लिए। सोनू प्रजापत ने जब ट्रांसफर किए रुपए वापस मांगे तो उस लड़के ने कहा कि यह तो उनका रोज का काम है, लोगों को पागल बनाने का। युवती ने परिवाद में बताया कि पप्पू सिंह और दीप्ति ने षड्यंत्र रचकर उससे छियानवे हजार तीन सौ उनचालीस रुपये की ठगी कर ली है। अभी भी पप्पू सिंह के मोबाइल नंबर बंद नहीं हुए हैं। बहरहाल कोतवाली पुलिस ने आईपीसी की धारा 420 और 406 में मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।